हेलो दोस्तों, मैं हूँ Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OnePlus NORD के बारे में। तो कल मैंने वीडियो बनाया था, आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए एक बार। तो प्राइस का प्रेडिक्शन के बारे में था, तो जो पहले का प्रेडिक्शन था वही हुआ। स्टार्टिंग प्राइस है ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन। तो आप मुझे बताइए आपको कैसे लगा प्राइसिंग? मेरे हिसाब से it's value for money product, no doubt. OnePlus जब हम देखें लास्ट ईयर या उससे पहले का ईयर, शुरू में OnePlus हम सोचते थे अराउंड थर्टी थाउजेंड के बजट में होगा, उसके बाद धीरे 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 बढ़ता ही गया। अभी तो कुछ फिफ्टी थाउजेंड हो गया था, फिर इस साल फोर्टी थाउजेंड हुआ, तो वेरी हो रहा था बहुत ज़्यादा, टुवर्ड्स हायर ही जाता जा रहा था। फाइनली थर्टी थाउजेंड के बिलो फ़ोन आ गया है एक। और मुझे पता है बहुत लोग जिनका बजट रहता है थर्टी थाउजेंड, उससे ज़्यादा लोग जाना नहीं चाहते, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा फ़ोन होने वाला है। एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आपने लॉन्च इवेंट देखा होगा तो इस बार ए आर का लॉन्च इवेंट था। ए आर मतलब ए आर वो पहन के virtual kind of launch event, और बहुत लोगों को वो उतना ठीक सही नहीं लगा क्योंकि उतना वो लोग देख ही नहीं रह पा रहे थे, कुछ प्रॉब्लम्स था, बहुत लोगों ने ये कंप्लेन किया। मैं तो पर्सनली यूट्यूब पे ही देखा, तो उतना कुछ मुझे जो यूट्यूब में दिखा उतना कुछ खास तो नहीं लगा, ठीक ठाक ही था। नॉर्मल लॉन्च कर देते तो ज़्यादा क्लियर होता, but it's okay, something innovative तो चलता है। तो फ़ोन के बारे में बात करें तो मेरा पर्सनल फेवरेट कलर तो ब्लू लगा मुझे। आपको कौन सा फेवरेट कलर लगा बताइए मुझे। आ, <coughs> बीच में अगर रुक जाता हूँ तो sorry for that, please don't mind. थोड़ा सा काशी है इसलिए थोड़ा धीरे धीरे बात कर रहा हूँ। तो ब्लू कलर मुझे परफेक्ट लगा। स्पेक्स की बात करें तो ऑलमोस्ट सब कुछ जो <coughs> सॉरी सब कुछ जो हमें पता चल ही गया था ऑलमोस्ट लीक में वैसे ही था। आ, कुछ ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। तो डिज़ाइन भी हमको पता था, प्रोसेसर भी सब ऑलमोस्ट सिमिलर ही है। प्राइस ही एक चीज़ था जो हम लोग मतलब बहुत ज़्यादा रूमर्स चल रहे थे। कल तो आपने देखा होगा वीडियो में नाइनटीन ट्रिपल नाइन लॉन्च से पहले भी चल रहा था, nineteen triple nine, nineteen triple nine हो गया था। मैं तो बोला twenty one triple nine, nineteen triple nine हो गया था, फिर twenty two triple nine, twenty one triple nine. Finally जो शुरू में हुआ था ना रूमर्स वही था ट्वेंटी फाइव टू थर्टी के, which was acceptable. Twenty one, twenty two, हाँ हम लोग मतलब सोच सकते थे। कुछ लोग बोल रहे थे ओवर हाइप क्यों कर रहे हैं, बट सोचने में क्या है, हम सोच सकते हैं कि कम होगा, नहीं हुआ उतना कम, but still it's very value for money product. तो um, तीन वेरिएंट है, बट एक चीज़ है जो ट्वेंटी फाइव के है ना वो <coughs> सॉरी ट्वेंटी फाइव के जो है ना उस मॉडल जो है वो 664 वाला है twenty four triple nine twenty five K वाला। वो वाला sixty four G B without expandable storage थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, क्योंकि उतना स्टोरेज नहीं है। Ideally six one twenty eight would have been best क्योंकि तो फिर ट्वेंटी फाइव के एक्चुअल सब खरीदते। सिक्स सिक्सटी फोर आपको एक बार सोचना पड़ेगा क्या वो स्टोरेज चलेगा कि नहीं, क्योंकि मेन प्रॉब्लम जो होता है स्टोरेज का ही होता है ज़्यादातर फ़ोन में। स्टोरेज कम हो जाता है, फिर स्लो होता है, फिर आप ट्रांसफ़र ठीक से नहीं करते, ट्रांसफ़र करने के लिए वेट करते रहते हैं, तब थोड़ा और लैग होने लगता है। तो sixty four G B sorry sixty four G B में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। अगर आप थ्री थाउज़ेंड एक्स्ट्रा देंगे around twenty eight thousand twenty seven triple nine तो फिर आपको ये एट वन ट्वेंटी एट मिल जाता है। There is no six one twenty eight option which is slightly surprising eight one six one twenty eight देते तो स्लाइटली बेटर रहता। थोड़ा सा मैं पानी पी के आता हूँ। सॉरी थोड़ा सा इंटरप्शन ले लिया था क्योंकि थोड़ा पानी पी लिया था। तो <clears throat> कंटिन्यू करते हैं। तो basically twenty eight is the right मतलब फ़ोन अगर आप value for money plus storage enough चाहिए क्योंकि एक्सपैंडेबल नहीं है तो फिर आप माइक्रोSD कार्ड नहीं डाल सकते। Overall at twenty eight K also pretty good phone but मैं जस्ट सोच रहा था लास्ट ईयर हम uh, uh, मतलब फ्लैगशिप प्रोसेसर 855 30 के में वो रेडमी के ट्वेंटी में देख रहे थे और इस साल 700 सीरीज का चिप हमें अराउंड थर्टी के में मिल रहा है। मतलब प्राइस इंक्रीज होते ही जा रहा है कितना ज़्यादा। तो वही मैं सोच रहा था बट एनीवेज फाइव जी है which is one of the main reason price increase का। एक चीज़ मैं सोच रहा था वन प्लस कर सकता था कि instead of giving the seven sixty five suppose वो लोग सेवन थर्टी जी देते हैं हाँ तो कितना प्राइस कम हो जाता और कितने में दे सकते मे बी ट्वेंटी थाउज़ेंड में दे सकते maybe get a OnePlus Nord OnePlus Nord four G कर सकते थे for may be India only ताकि मास मार्केट ज़्यादा कर सकते। Twenty K is still very much mass market compare to twenty five K five thousand increase में बहुत लोग नहीं जाते उतना बजट में। They could have done but they didn't क्योंकि फाइव जी उतना करना था, पता नहीं क्या हुआ बट स्टिल गुड फ़ोन क्योंकि उनका फाइव जी लाना था इसलिए सेवेंटी सेवन सिक्सटी फाइव लाए।
Overall I feel it's gonna be hit और एक चीज़ जो है, ये ओपन सेल में होने वाला है which again I really like flash sale ये सब नहीं है। जाइए फोर्थ ऑफ़ अगस्त से मिलेगा on Amazon and also on OnePlus का वेबसाइट तो जाइए, आराम से खरीदिए। स्टॉक का प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। ट्वेंटी फाइव के का फ़ोन है, उतना स्टॉक का प्रॉब्लम नहीं होता है। ट्वेंटी के से अबव किसी भी फ़ोन का आई डोंट थिंक प्रॉब्लम होना चाहिए। तो ओपन सेल एक चीज़ है कि Amazon पे फोर सिक्स सिक्सटी फोर का <coughs> सॉरी सिक्स सिक्सटी फोर का बोल रहे थे कि सितंबर में आएगा। वेरस बहुत सारे जगह में देखा कि वैसे कोई आ, मतलब डिफ्रेंशिएट नहीं किया है। तो एक चीज़ आपको देखना पड़ेगा फोर्थ अगस्त में सभी मॉडल आते हैं कि खाली ट्वेंटी एट के और थर्टी के वाला आएगा और ट्वेंटी फाइव के वाला बाद में आएगा। पता नहीं इंडिया में कैसा चलेगा बट वो देखना पड़ेगा बाद में। But overall good phone twenty five to thirty के आपका बजट है तो this is a serious option that you should consider provided सभी आपका जो फीचर्स है मतलब कैमरा सब अच्छा लगा फ्रंट में पंच होल है वाइड एंगल भी है फ्रंट में तो overall pretty good phone specs में ज़्यादा नहीं बोलूँगा प्राइस ही हम लोग ज़्यादा कंसिडर कर रहे थे but price also value for money आप मुझे बताइए आपको क्या लगा कमेंट सेक्शन में? लाइक शेयर सॉरी पता नहीं आज इतना काशी क्यों हो रहा है, अभी तक हो नहीं रहा था, जैसे ही बात करने लगा थोड़ा काशी ज़्यादा बढ़ गया है। सारा दिन एकदम काशी हो ही नहीं रहा था, बात करने से थोड़ा होता है। तो ठीक है, चलिए like share subscribe follow me on Instagram bye bye.